प्लाटफॉर्म प्लाटफॉर्म थे जीदा नाम है पंजाब अड़ाड 947 मेरा नाम है मुसकान कश्यप डेली अपनी बारा वजे साइंस दी क्लास लग दी है जीदे विच अपा पीपीएसी कोपरेटिव इंस्पेक्टर सीनेर सिस्टे में पीपीएसी ता कोई भी एक्जाम होए उन्दे लई जिन्ने भी साइंस दे कोशन बन सकते हैं अपना डेली प प्ली साइंस और टे क्लास है आही आई एं मतलक हर इंस्टुमेंट बारे जाना एंकंगे क्योंकि प्ली साइन गिल, कॉर, सिख, परम, वीर, हरप्रीत, अंकीता, सब नू सश्यकाल जी कहने, प्लीज साइंस एंड टेकनोलजी ते वीडियो बना दो, हां जी जी बना आदांगे, बना आदांगे, हां जी सब नू सश्यकाल, जल्दी जल्दी सेशन नू शेयर कर दो, फेर अपनी क्लास शुरू कर देया, दसो जी सारे स्ठीक ठाकों, कॉपरेटिव इंस्पेक्टर दे एक्जाम भी आगे, अपड़ाई कर रहे हो दे लही, की एमे, ये क्यारन टाइपिंग कॉली, हां जी जी हो गई, हो गई, हो गई, तश्यकाल जी सारे नू अंकीता, शुभम, परमजीत, ल शुरू कर देया, आज जब पढ़न जा रहे हैं, साइंटिफिक इंस्टूमेंट्स बारे, की केड़े इंस्टूमेंट्स दा की काम होंदा है, तो लो जी, तो पहला तो डफर्स बंदा है, लाइक कर दो, शेर कर दो, तो चैनल नू सब्सक्राइब कर दो, तो मैं नू पता स्क्रीन, त्यान दो हो जी, पहला अपने कोल की है, औल्टी मीटर, पहला की है अपने कोल, औल्टी मीटर, यड़्ी मीटर के दो, जो तो डवान हो के दो, बट अपना मेज मक्सद है है, कि अपा इंदे बारे जानना है, तो देखो की लिख्या है, used in aircrafts for measuring altitudes, ठीक है, ठीक ह तेखियार, वैसी पिक्चर दिखाती तो इन्हों की एल्टिक्वाइट्व मतलब हाई टेक्या कहा रहे हैं तो न्हों एज कहरती बट एरक्राफ्ट जे विच यूज हुन दा है कादे लई measuring altitude की मतलब किनी height है किनी height दे उपपर है तो देखो जी आ देखो इस तरह दा ultimate altimeter हुंदा इस तरह दा मीटर हुंदा है तो आपा याद की रखने altimeter की हुंदा है altitudes मेजर करन वास्ते यूज हुंदा है तो पहली गल होगी सही ठीक है जी पहली गल क्लियर होगी तो अगली गल कर दें जी अपा अगला देख लो ते सारे अब यह काम है इलेक्ट्रिक करेंट नूँ मैजर करना इलेक्ट्रिक करेंट नूँ मैजर करना मतलब कोई भी किसी भी वायर चो किसी भी ठेक है अपने को instrument appliance विच करेंड़ फ्लो हो रहे है ना तो एप मीटर लगा कि एप चेक कर लिता जानता है कि किन्णा एंपियरशेशा थो करन्ट किलो हुँ हें है अब होका करन्ट यूनित क стать च्राट्रंट Прिकी करें करन्ट किनू कर यह कंदेक है एक होगा तो ड्रीया यह2 जिन देवच नजर आ रहे हैं कि इलेक्ट्रोंज हो रहेने फ्लोत यह नाल की हुंदा है पता लगदा की करेंट है मतलब की है वायर देवच करेंट है तो आज इजी अपना एम मिटर देखो एम मिटरी म मिटरी मजरी मिली अम्पेर लिक्ए है मिली अम्पेर देविच भी हो झैन दा टीम लगाऊंगे तो उस्तों बात देखो जी और उस्तों बात तुसी की करोंगे जए तो पता लग जेगा म मीटर बार पतर लाग गया ठीक है ठीक है अलोजी अगला अनीमो मीटर अगला की है अनीमो मीटर अनीमो मीटर की कारदा है मेजर्स फोर्ज एंड विलासिती ओव बेंड मतलब कि किन्नी तेजी नाल हवा हवा चल रही है how is speed की have velocity की है तोस्व मेजर करन लए क्यों भूट है ऐनीो मीटर जायद और में यदfire पार भी कितल सी ना अनीमो मीटर भारे भी गलकितल सै視 את करदा है velocity of the wind की कर दहाख द वे तो देखो एद्धा इंस्ट्रुमेंट लगा देता है एद्धा इंस्ट्रुमेंट लगान टो बाद एsन्ट्वीर किसी तो इन्हें डशका तो बात है कि अधननु कोई दिंहा सब दशकोczenia नह Kollege किन्नी देर तक आई सी, देखो जी दो मिने तक सिखन चे लगे सी, क्योंकि आपनू कुछ भी नहीं होंदा सी गा, तिन मिने तक परफेक्ट होगे, एथो तक सब नू गलना समझ आ गईया या नहीं आया, चलो जी चलो कर दें फिर अगए, अगला कर दें, देखो अगला, आ की है, आडियो मीटर, आडियो मीटर भी कुछ है, देखो आडियो मीटर की काम कर दा है, मैसर इंटैसिटी अफ साउंड, एट इस इट मेसर राओ अबर घर, फिर देखो जी, ममाण लो, मैं इतने खडिया थीप है ठीक है जी मैं इत्के खड़ी है ते में नू किन्ना का सुन रहे है किन्ना का चंगी तरह सुन रहे है कट सुन रहे है वाद सुन रहे है तो ओधे लई ओडियो मीटर यूज हुंदा है देखो इत्थे यूज किता जा साथ है जिदना नू hearing impairment हुंदी है मतलब जिनना नू बढ़ देखो यह हुज है इंस्ट्रुमेंट्स यूज किता जा सागदा है क्योंकि धिक दश्ड़ा इंटैंसिटी ओफ साउंड दस्ड़ा किन्ना सुन रहे है बंदेनों टे किन्ना नहीं सुन रहे है किन्ने फर्स्ट वाला रेपीट कर दो फर्स्ट वाला केड़ा नाम तो फिर रिपीट करदांगे, आँ देखो, आडियो मीटर बारे दसता, कि इंटेंसिटी आफ साउंड नो मैजर करदा है, ते किन्नी चंगी तरह परसन नो हीर हो रहे है, सुन रहे है, तो करदांगे, छीक है जी, तो देखो, आ लोजिक, सिंग साब ने एक बहुत वधिया ग सुन सकदा है, किन्नी फ्रिकेंसी तक अपानो सुन सकदा है था, 20 हर्ड्स, तेक है, अपनी 20 हर्ड्स तो लेके, 20,000 हर्ड्स, किन्ना 20,000 हर्ड्स तक एक नॉर्मल, आ क्योंगा, एक नॉर्मल हुमन बींग नो सुनाई दिन्दा है, एक नॉर्मल हुमन बींग नो सुनाई दिन्दा है इन्हीं करना समझ आ गये सबनूं आ समझ आ गया अगला कर दे अगला की ए एक्सेलरो मीटर एक्सेलरो मीटर देखो एक्सेलरो मीटर तो नाम तो ही पता लगी आंदा है कि अग्सेलरेशन से इять है खरॲद कि दे एक्सेलरेशन क दे रिगार्ण तो देखो एट आलेक्सेलरो मेरा काम है समझ सुआख कर देखोंगं रिक्ष औहलिक्सेयग thriving प्रिक्या वास्ते की यूज हुंद है एक्सेलरोमीटर तक किसे नू एक्सलरेशन बारे पता है कि एक्सलरेशन की हुंदी है मैं तो डे तो जानना चाननी है कि एक्सलरेशन किसे नू पता है कि एक्सलरेशन की हुंदी है मतलब डेली लाइफ देवेच एक्सलरेशन दा की रोल है कित्थे तुसी देख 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 दे तानसर आया है महक प्रीदा वीकल्स एक्सलरेट करने है तब बिलकुल साही है बिलकुल वैसे गल साही है आपा मॉली वीकल्स विच यू स कार देखां तो दे समस्थ है जदो भी विलंग ही मोली एस प्राइशित आप टाइम फ़ूरेट तो वदे समस्थ है थो उन्हीं कहते है अपर एक्सेलोरेशन, तो जी में की तुसी नॉर्मलि हच शुरू किती हो किनी 65 दी थी लेहेे तो साटते लожет चलो घी ठीक यह मतलब की हो रहे है कि अपने गौल विलासिटी चेंज हो रही है मतलब वीलॉसिटी इंक्रीज रही है पहला उनुक्रीज हो रहे है औरने एक्सिलरशन ज़नों केς केल से लिए कट रही हूं धए शिद्धा पर प्राइघ को जुशे काते हों दी तो कर देऊं वीं वीं तो कर देऊं दास दास तो बात तरह सी जिरो हम एक नाम उन्दा है रिटार्डेशन की नाम हुंदा है रिटार्डेशन तो इन्नी गल्ला सब मों समझ आ गिया तो अप अगला कर लिए अगला कर लिए यह सारे बहुत इंपॉर्डेन ने याद रखना है जी तुसी बहुत इंपॉर्डेन ने बैरोमीटर की है बैरोमीटर यूस्टो मेजर अट्मोस्फेरिक प्रेशर मतलब अपने अट्मोस्फियर जो है ओ किना प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है ओ कौन मेजर कर दाया जी बैरोमीटर ता आ लो जी बैरोमीटर जी डाइग्राम में इद्दा दी मतलब बैरोमीटर इद condition नू measure कर दा है सारे जिनने भी instruments सुन देने हो सारे measurement किसी न किसी चीज Dhe measurement वस्क्ती बनेने ती एक्जाम बिच काफी बार पुछे जान देने ता एस करके दूर दी चीजा देखनीया हूँन दूर दिया चीजा देखनीया हूँन तपा की यूज कर देज आ की यूज कर देज आ बाइनॉकिलर यह देखो इते लिखिया है used to view see distant objects मतलब दूर दे अबजेक्ट्स नू देखन ले की यूज हुन्दा है है बाइनोक्यूलर यह हुंदा है बाइनोक्यूलर अगली गाल करिए काडियोग्राम अगला की है जी काडियोग्राम यूस्टू ट्रेस ता मुव्मेंट ओफ हाच रिकॉर्डेड ओन काडियोग्राफ मतलब तुसी ओ सुने आ हो ना एक फिल्मा चे भी देख्या होगी इट मिंस बंदा टाप गया जदो तक वेव्म रहना मतलब एक कीमे पता लगदा यह काडियोग्राम ते पता लग दे तो जटो ट्रेस कर दे बीट्स नू, ता आ लेज, आ सीजी, की है, प्रेस्ट मूवमेंट्स ओफ दा हाच, रिकॉर्ड़े ओने काडियो ग्राफ, गल समझ आगी काडियो ग्राफ बारे, गल समझ आगी काडियो ग्राफ बारे, अगली गल कर दे, सिनमेटाग्राफ, सिनमेटाग्राफ, सिनमेटाग्राफ की हुंदाह देखो, अ इंस्तुमेंट यूस फ्रोजेक्टिंग पिक्ट्रस ओड इंटा-पो ठ्राइन, टू एम लाज एमेज ऑफ फोटोह ग्राफ, मतलब की है, मतलब स्क्रीन ते पिक्चछस दिखान वास्ठे सि किनो मेटो ग्राफ यूज किता जानदा सी उन एंडी देखो सब दो न पुराने टाइम दे गलना ने ठीक है अपने को सीने मेटो ग्राफी हुंदी सी कि में actually की कर दे सी बहुत सारी पिक्चर्स लगा दे सी तो उन्हों मतलब 1 अपॉन 16th of second मतलब एक सेकिंड दा एक सेकिंड दा सोलवा हिस्स है मतलब इन्हे टाइम देविच उन्हें चौवी पिक्चर्स कम आ दे सी और सारी पिक्चर्स कम आ दे करेक्टर जो भी हो बोल रहा है तुर रहा है तो मतलब इक चीज दा मतलब इक इन्स्टेंट बनान लए इस सारे पिक्चर्स यूज कर दे सी पिक्चर्स लू कुमान दे सी एक सेकिंड दे विस सोल में हिस्से चे ता ओ दो अपनु एमें लागदा सी कि ओ अबजेक्ट की है कि अगर आ गई अगर आ चुकी है तब अगला कर लेने मुझा अगर आचुकी है तो अगला कर लेने अगला है देखो krescograph, it's important, actually it's important, krescograph अपने लिए काफी important है, क्यों important है, देखो, की लिखे, used to record the movement of the tip of the plant, अगर ए चीज़ ना लिखे तो सिद्धी जी गल एत जाता आ सब्सक्राइब, या फिर, used to record the, की देखना है, अपना growth of the plant, मतलब प्लांट दी ग्रोथ चैतकरन वास्ते क्रेस्कोग्राफ यूज हुंदा है की यूज हुंदा है क्रेस्कोग्राफ गल समझ आगी, kresco graph तो यह तुन पता होना चाहिए कि पहला kresco graph की ने बनाया सी जगदीश चंद्र बॉस ने बनाया सी ठीक है, जगदीश चंद्र बॉस invented the first kresco graph in the early 20th century तो आज सी जी ओन दा kresco graph आज सी जगदीश चंद्र बॉस जेती बॉस तुसी नाम पहला सुनेया होना ते प्लांट देवच ग्रोध चेक करन वास्ते ए चीज बनाई गई सी ते सक्सेस्फुल भी सी इन्नी गाल समझ आ गई है सबनू तो अग्ये कर लिए अगर इन्नी गाल समझ आ गई है तो अग्ये कर लिए सारे अग्ये कर लें लाऊ है अग्ये कर लिह कर लिए कि अग्याए डाइनमो अग्या की है डाइनमो तो देखो कनवर्ट्स मकैनिकल एनर्जि इंटो इलेक्ट्रिकल एन ऩंर्जी ए तक उश्तित्व एकले क गाले लिए सक्थी ग Karlे वह तक lors देखो, जेन्रेडर ही विछ भी हुंदा है, जेन्रेटर भी मकानिकल एनरजी तो इल्य नाम दिते हैं देखो, अपने कोल मोटर सी, इलेक्ट्रिक मोटर सी, जीदेचे अपा क्या सी, कि ओ की करदा है, अपनी इलेक्ट्रिक एनर्जी तो हो मेकैनिकल प्रोड्यूस करदा है, तो एक की करदा है, मेकैनिकल तू इलेक्ट्रिकल, तो दोनों ऑपोजिट ने, दोनों की ने, ऑपोजि देखो जी फैदो मीटर बारे वी शायद तो नों 2080 एक ही कारदा है यूज टू मैजर डैप्त आफ दा ओशियन मतलब ओशियन दी किन्नी की डैप्त है मतलब ढूंगा ही किन्नी है ओस चीज नों मैजर करन वास्ते इंस्ट्रुमेंट बनाया गया है अपने कोल फैदो मीटर क we call the feather, meter used to measure the depth of the ocean इन्नी की गल्सी देखो जिन्ना जो भी अपनी इंस्टुमेंट्स ने नापी तो अंदेचे एन्नी कोई समझान वाली गल्नी हो तो को कि इन्नी कोई नाम किया तो इंस्टुमेंट्स नाम किया तो अधा कम किया देखो होड़ता आपकोई explanation करनी नी तहीं सिंपल जी गल्ला ही रहें गया जस्ट ए मतलब ए समझ लो एक लास सिफ तो डेली लर्न करन वाली है तक तुसी सारी गल्ला याद रखनी है समझ आगी चलो जी अगला कर दें आपका कल्वैनोमीटर गल्वैनोमीटर तब एदे बार इसे वी जो है यह जिए कुछ है उदे विच करेंट फ्लो कर रहा है यह नहीं कर रहा सिर्फ गल्वैनोमीटर ओ दस दे नाथिंग या अंतलब या तो समझ लो ठीक है इंडीर थीक्या इसे चरण्ट हों रहा है यह नहीं हो रहा है तो देखो जी एक तदा नहीं सतरु सबस्क्राइब करते हैं तो किह मेजर्मनेट कंगा स्विक्राइब मेंट kolay 알त देख स्ट टाव है है अगला की है क्राइओ मेंटर के था क्रायो मीटर की हूंद है मैजर्मेंट ऊफ लो टेंपरिचर क्रायो मीटर भी तो नो करवाया था कि क्रायो मीटर विल्ट नो अपने कोल इंस्टुमेंट है ठीक है तब फिर एक ही कारदा है एक थर्मोमीटर दी तरह ही एक्ट कारदा है थर्मोमीटर वी अपने कोल टेंपरेचर दसदा है टेंपरेचर दसदा है वैक क्रायमीटर की है दसना अफने इन भी टेंपरेचर बडच लोग टेंपरेचर ता एसी जी ख्रायमीटर क्रायमीटर त स्झेदल dro मीटर है 108 कि राखो डारेलीटिव थे खेमने हाथ कौन हुखना है थीक है राटरहमीटे का दाई है मेजर दैलीटिव देंस्टी निक द सब्से Хerson कि मतलब किसी। मतलब में इन चरोकम पैरिजंझ समय है है in comparison to मतलब कि कि किसे हो लिक्विड दे साव नाल एस लिक्विड दी डेंसिटी किन्नी है ओचीज दस्तन वास्ती यूज हुंदा है अपने कोल हाइड्रो मीटर की यूज हुंदा है हाइड्रो मीटर इन्नी गल्स अबनू समझ आ गई या नहीं आई समझ आ गई तो अगला कर दे हैं हाइग्रो मीटर ए तो देखो जी बहुत वार आंदा पेपरां चे यह हाइग्रो मीटर नाल पता नी की पेपरा लेनों की है यह हमेशे ही पादिन दे है हाइग्रो मीटर की लिख्या एना ने यूस्टु मेजर्ट दा मॉइस्चर कंटेंट मतलब अलिएडे फी फीज़े के सकते है ढादि दे माइस्ट्रवी के सकते है मॉइस्टृ के सकते कि वह मैं कोई forskjLK के सकते हैं जिनने भी water molecules present ने उनु पता करन बास्ते यूज हुनदा है हाइग्रोमीटर ते ओ नहीं कहने है अपा air देवेट जदो water content हुनदा है उसनु ही moisture दा नाम दिता है यांद है ते उसे नु ही humidity दा नाम दिता है यांद है तक गल समझ आगी वैसे मैं उनु पता है ठीक है कि humidity ने शेयर कार दो ते जिनना ने भी session नो लाइक नहीं किता हो जल्दी अल्दी session नो लाइक कर दो मैं देख रही है अद्धे तो वद्ध बच्या ने session नो लाइक नहीं किता है अगर तो नु समझ आ रही है तो मैं जरूर दसो ठीक है चलो जग्जे कर दे हांजी बिलकुल the amount of water droplets present in the year बिलकुल सही गल कही है लिख दिनने वैसे गल वधिया थी amount of water droplets in the year a no key किया जानदा है humi dt तद देखो जी अगला आगया manometer किया आगया manometer तद देख लो जी किया manometer हुंदा है use to measure atmospheric pressure a no v atmospheric pressure find करन वास्ते या फिर measure करन वास्ते use किता जानदा है use किता जानदा है बस इन्नी की गल्ला ने जल देखो जी आज सेशन सिर्फ तो डेली learning portion होएगा ठीक है मेरा काम सिर्फ दसना है कि केड़ी चीज की कर दिया ठीक है यह चीज़ां सारी तुसी जनाल अटैच होंदा है मतलब जो भी अपने vehicles नहीं ओधे wheels नल अटैच होंदा है जो की जी में ही wheels ठीक है ठीक है जी में ही सब्सक्राइब न इंस्ट्रूमेंट करना है तो सब्सक्राइब वेह लगा लगी हो ना अधिसे लग्या हों देना लिखे आंदा है जिवे जिवे टायर मुव कर देना तुदी था तिन आया तिन तो बाद चार मत अधिन मुवमेंट हुंदी जांदी है सिब एक कोई एक लाइन एदर मूवम हुंदी रहां गाल समझ आगी त एह हुंदा है अपना ओडो मीटर थी आभ ओडो नियुंदा आप स्पीडो मेटर हुंदा है मतलब यह पूरा हो दखाया तो नो वीकल टा सिस्टम दखाया कि वीकल चे की कुछ लग या हुन दोई कि वीकल चे आँ तोड़ि तोड़ी वीकल थी स्पीड किन्नी है गाल समझ आ गई है अग्गे देख देख दे आ अग्गे देख दे आ आ लोजी फ्यूल मेटर भी बनाता पहने चाहित सख्साब किye और सब्सक्तुमेंयों कि फ्यूलन कि के विछ त। अ कि द रैंद शीजिएंट कि अगे गर देंगों घगने अगला है ओम मीटए ओम् देनाम तो बताल चल गया हो गया कि की फाइंड कारदा है रुच्ट्रक्षन मतलब रुकावट अब्स्ट्रक्षन in दा फ्लो फ्लो मतलब वगना ठीक है अब्स्रिक्शन इन दा फ्लो ऑफ करेंट मतलब करेंट दे फ्लो दे विच जदो रुकावट पैदा हुं दी है उस रुकावट नू अपा की नाम दिनने आ की नाम दिनने आ रेजिस्ट रेजिस्टेंस ते रेजिस्टेंस नू मैजर करन लगी केड़ा आपने को इंस्टुमेंट है ओम मेटर तरês इस्टेंस दे यूनिट रिजस्टेंस एक्चलि रिजस्टेंस दे यूनिट हुझा। तो अपने नाम नाल ही बना बिश और यह गंड़ तो सारे हैं गल्णा तो समझ आ गई सारी अगलना वैसे तोनु समझ आ गई है होनिया अग्य कर लिए चलो जी अग्य कर दे है सिस्मो ग्राफ सिस्मो ग्राफ is also much important सिस्मो ग्राफ सिस्मो ग्राफ की हुंदा है use for recording the intensity and origin of earthquake shocks मतलब कि जो भी earthquake कई वर आन्दा है ता ओ किन्ने की intensity दा आया सी किन्ने की intensity दा earthquake आ रहा है ओ कौन मेजर कर दा है सिस्मो ग्राफ मेजर कर देते origin मतलब किद्रों originate होके earthquake आया ओ भी कौन मेजर कर दा है सिस्मो ग्राफ मेजर कर दा है अर्थ को एक तो नो पता होएगा क्यों आन्दा है actually earth दे क्रस्ट देविच प्लेट सुन दियाने अर्थ दे क्रस्ट देविच प्लेट सुन दियाने जीनना नो शाइद tectonic plates वगरा कहनने अर्थ को एक आन्दा है चलो जी चलो अग्गे कर दे हैं स्पीडो मीटर दोनों पते ही होना हुंता उन्दilli द दसके हटी है आसी जी अपना odo meter आसी अपना speedo lifesट जो कि अपनों की दस्टदा है speed बारे दस्टदा है कि किन्ने किनी द्सपीड होगी 40 70 द्सपीड है ओध बारे दस्टदा है odometer tasty speedometer गगन गिल तुसी की रिपीट करनू कह रहे हो आगल समझ आगी स्पीडो मीटर की करदा है for measuring speed of the vehicle कोई vehicle किन्य स्पीड ते चल रहा है उनू कहनने आपा स्पीडो मीटर गल समझ आगई चलो जी अगली क्याल करने आपा स्पीडो मैनो मीटर एनू देखके दर पक्का सब नू याद आई गया होना ठीक है blood pressure तो सारे ने चेक करवाया होना ठीक है सब वैसे नॉर्मली देखी लिया होना चलो कराया होना ना कराया होया बट तुसी देख्या था जरूर होने इद्दा धी machine है ना स्फिग्मो मैनो मीटर गाल समझ आ गए स्फिग्मो मैनो मीटर blood pressure नू मैजर करन वास्ते यूज हूंदा है ये machine यूज हूंदी है अग्गे देख्यो अग्गे कर देख्यो हान जी बीपी कहन दे शॉट फॉर्म दे विच बीपी चेक करायो चाहिंनAY करेख्यों ओल जी बीपी prevention यूज बीपी कि ऐी यूंदा परफ्मो मैं ढम मैंपनाद करें इंप एंपर्टन आज है ट्रास्फॉर्मर युज don ट्रांसफॉर्मर दा कम की हुंदा है पीडिएफ में तो उन्हों एदी प्रोवाइड कार दूंगी एक्चुली ए थेओरेटिकल है तो मैं तो उन्हों प्रोवाइड कार दूंगी कोई गाल नहीं डिस्क्रिप्शन ची पातांगे या फिर कमेंट ची पिन कारदांगे कुछ भी कारदांगे तो उन्हों पीडिएफ देदांगे कोई टेंशन आलो तोसी हां जी वैसे तह मैं ही क्या सी नाल नाल नोट कार लो बट कोई गाल नी तो नू दे दांगे PDF भी उसी भी की याद रखोंगे कि तो नू PDF दित्ती सी मैं तो देखो, transformer, transformer दा कम की है, एक apparatus है जो की की कारदा है, convert कारदा है high voltage to low and vice versa, मतलब एक ही है मतलब, अगर high voltage है, तो उनू low चे convert कार देगा अगर low है, तो उनू high चे convert कार देगा मतलब, transformer अपने कुल दो तरह दे होंगे इक होएगा step up transformer, इक होएगा step down transformer इत्ते लिख देने हैं, पहला होंदा है, step up transformer ते दूसरा होंदा है, step down transformer तो देखो, step up केड़ा होंदा है, जो की voltage नूँ cut तो वद कर दे, ठीक है जी? ते जो step down है, जो की voltage नूँ cut आदा वे ता, देखो, एद्दा इन वद्दे ट्रांसफोर्मर खंबयाना लाके लगे होंदी है, जो की देखो, बारों जो voltage आंदी है बहुत जादे आंदी है, तो उनूँ cut आण वास्ते ठीक है, या फिर आपने वद्द वोल्टेज की से नूँ यूज कर देखो, एक्चुली देखो, MCB तो उनूँ काफी voltage आ रही हुंदी है, बट तोड़े फोन नूँ, तोड़े फोन नूँ voltage बहुत, मतब इननी नहीं चाहिए दी हुंदी, जिननी MCB तो आ रही हुंदी है, तो इस करके तोड़े ले एहा, कि तुसी मतलब, चार्ज कि अधर काम की हुंदी है, MCB तो जो वोल्टेज आ रही हुंदी हुंदी हुं पहला कट किरे वोल्टेज से काट करन तो बाद तोड़े मतब, मतलब, फोन नूँ चार्ज करन ली, जिननी वोल्टेज चाहिए दी हुंदी हुंदी, चलो जी, कल समझ यहागी, सब नु एननी देया, अग्ये कर देया, तो लो जी अपना अज दा कम इत्थो तक ही सी, तो मिन्नु ए दस्सो, ए सारे तो नुँ समझ आगे, इंस्टुमेंट्स इन्ने ही सी, देखो जी, इंस्टुमेंट्स इन्ने कू ही सी, बाले नहीं सी, तक किसे नुँ कोई एत्थो तक डाउट होवे, ता मिन्नु पुछ सकद है, किसे नुँ एत्थो तक कोई वी डाउट होवे, ता मिन्नु पुछ सकद है, किसे नूँ किसे तरह डाउट मैं दो मेंट खड़ी है तोड़ी सुनन वास्ते किसे भी इंस्ट्रुमेंट चे डाउट हो या फिर किसे नूँ किसे और तरीके दा डाउट हो बे क्लास टाइम डेली बारा वज़े दा है बारा वज़े साइंस दी क्लास लग दिये ते डेली अपने कुल दो वज़े मैज्स दी क्लास लग दिये बारा ते दो याद रखने टाइमिंग चलो जी समझ आ गया I have a questions पुछो जी कोशन केड़ा कोशन है पुछो मैं देख दी है कोशन तो पुछो और नी चेर में देख दिये है कर दो है कि हो गया कर दो कि कहने फर्स्ट वाला समझा दो देख लेने चलो समझा आदेने कमेंट कि दर है पीपीटी अपनी फर्स्ट वाला इसी फर्स्ट वाले चे आवला ओल्टी मीटर तेरे गया आ समझने ओल्टी मीटर समझने है देखो जी आवल्टी मीटर विच की होंदा है एल्टी ट्यूड मेजर करन वास्ते मतलब हाई जो भी मतलब अल्तिट्यूड की में दसना मध्या प्राइब जिन्हीं हाईड डिस्टेंसिन्स नूम है अल्तिमीटर यूज हूंदा यूज राइंड है का ते क्यों एयरक्राफ्ट्स किन्नी उचाहिते ओढ रहे है ओचीज चेक करन वास्ते यूज किता नादा है तो होर्क यह कह रहे हु तो सी 11 सप्तम्बर तक खतम हो जो हान जी हो जेगा एस ऐस यहीं सप्तरी जीजी यहां यहीं एक नहीं दा सकते हैं कि मतबाँ पहला काई वाय साइंटिस पहला भी दस दिन देया कि हां इत्ते अर्थक्वेक आनवाल है बट एचीज पहला नहीं दशी जा सकती एज सिव कुछी सेकंड्स पहला ही पता लगदा है कि अर्थक्वेक आनवाल है तो कुछ सेकंड चे बंदा भी किया ओम मीटर करवा दो ओम मीटर कि अपना ओम मीटर आसी ओम मीटर मैं तुम दस्या वह की रिजिस्टेंस नू अजर करन वस्ते रिजिस्टेंस की हुं दिया है अगर करंट दे फ्लो देविच जदो रुकावत आंदी है कैने किन्य रिजिस्टेंस prendre रिजिस्तेंस साघत हो डिच दियुदिा किन्नी रिजिस्टेंस है किसी वायर देविच किसी अपलाइंस देविच सब्सक्ण है अन्य मैजर करनवास्ते की हुं दा है AUDIENCE मैजर करनवास्ते ओम मीटर दा यू出来 किसी होल की फैयदा हो जो लोक का नू बचानी सागता देखो कि एद्दा कुश भी नी बने या ठीके एंटेंसिटी इनकी इन्टेंसिटी आया किन्नी की इन्टेंसिटी नहीं आया बस इननी की गल ते रिजिस्टेंस तो मैर घर तो पुद आगई थे नहीं है थे न घॉलब लो जी अगर तोनों गल्ला समझ आगी है तो उसी अड़ा 24 7 दी आप डाउनलोड कर सक देओ छी कि आप डाउनलोड कर सक देओ ते नाल ही नाल तो देखो जी अपने जडे बैची आएने आपने जडे बैची सपेशली पीपी एसी वासते तोनों एक दस्दियमें तोनों लिए चेक कि आएगा देखो व्यू ओल किता तो देखो जी अपने कोल पीपीएसी दे जो भी बैच है ठीक पीपीएसी सीनियर असिस्टेंट दा बैच चली आंदा ते नाल ही नाल अपने कोल पीपीएसी कोपरेटिव इंस्पेक्टर दा एक रिवीजन बैच आया है मतलब द त्यारी हों देखो चाली के दिन रहेगे चाली पंताली दिन रहेगे तो अगर तुसी रिवीजन करना चानने हो अगर तोड़ी त्यारी थोड़ी बहुत होई पाई है तो तुसी हर एक गल्ला नों रिवाइस करना चानने हो एक एक चीज समझना चानने हो तो देखो जी प अगर तुसी वाई 564 वाई 564 तुसी कोड याद का सकदे मेरा कोड है ठीक है अगर एक कोड लगाने होता यह तो नूँ चलो जी अगर तोनु सारियां घलना समज आ चुकी या तफिर आप मिल देए आप अकलनु पिर आज देलही सारियांदा तन्वाद Thて आज देलही सारियांदा की हो गया आज देलही सारियांदा तन्वाद अगर तोन्ों क्लास पसंद आन दी है तो वाद तो वाद शेर करया करो वाद तो वाद लाइक करया करो तक कमेंट करके मिनउं जरूर दस्या करो कि तोन्हों क्लास किमे लगदी है। अगर तुन्हुं कोई डॉट हुद है तुसी ओवी कमेंड कारके मेंनू दस सख देऊ।ताским कंद के अभी कमेंड करें स्ख देऊ। झाल प्रेच झाल